हेलो फ्रेंट्स वेल्कूडों मैं यूट्यूब चैनल तिंक टेक्निक की रहा आज की इस वीडियों हम डिस्कस करेंगे डिजिटल डोकुमेंटेशन यार डिजिटल प्रेजेंटेशन जो पर्टिक्लर जो कोड़ 402 के लिए ICT का सब्जेक्ट है क्लास्ट 9 और 10 में उसके ल पर फिलिंदा ब्लैंक्स दिये गए जो इस पर्टिक्लर टापिक से बन सकते हैं और जो इसके लाउंग कोशन बन सकता है वो भी यहां दिया गया है इसके रिगार्डिंग आप इनकी प्रेपरेशन कर सकते हैं फूर फाइनल्स के लिए नेक्स यह तो हमने किया मूवी क्लि अब इसको फाइंड आप कर सकते हैं और इनके चंसे काफी जादा फाइनल्स में आने के हैं नेक्स वरकिंग विड टेबल्स अगर आप टेबल्स के साथ वरकिंग करते हैंир प्रेजेंटेशन तो उसके लिए कौन-कौन से फिलिंदा ब्लैंक्स आ सकते हैं और जो लॉंग है वो कौन-कौन से आ सकते हैं यहां पर देखे दो मैंने दिये गए हैं जो और पार्ट में मैंने शू किया है नेक्स ऐसे ही अगर आप वर्किंग विद करेंगे चार्ट तो इसके लिए आपके कौन-कौन कोशन बनते हैं और यहां जो कौशन बनता है वो मैंने शो किया और मैंने शो की है guys जब हम ृपॉलइड करते हैं तो उनके लिए कौन-कौन से पौटिकलर फिलिंदा ब्लैंक मेंने आपको questions आ सकते हैं particular papers में और जो long answer है वो जो इसका बन सकता है वो कौन सा है वो मैंने यहां display किया है तो इनके भी आप preparation कर सकते हैं उसके बाद जैसे transitions के बाद हम करते है animations तो उसके related animations के कौन-कौन से आपके fill in the blanks बनते हैं और उसके जो long question answers है वो कौन-कौन से बनते हैं वो यहां पर मैंने डिस्पली किया है तो इनको आप solve करके final के लिए prepare कर सकते हैं next ऐसे ही अगर आप object को group करेंगे उनकी grouping करेंगे तो उसके लिए कौन-कौन से आपका particular group का use होता है कौन से specified cells होए रहा होते हैं वो सहाब बनाए गए है questions fill in the blanks वो आप देख सकते हैं ऐसे ही speaker notes अगर आप insert करें in your ppt, in your presentation, in your slides तो उसके लिए कौन-कौन से यहां पर fill in the blanks बनते हैं और कौन सा long answer, short answer बनते हैं वो यहां पर display किया गया है और इसके लेटर जो common से questions हभी के बनते हैं, reviewing content के लेटर जो पूरे यहां बनते हैं उसके लेटर यहां पर कुछ particular यहां पर fill in the blanks दिये गए हैं इनको भी आप solve करके देख सकते हैं उसके बाद preparing ए delivery presentation अगर आपने करनी है किसी को presentation prepare को effective presentation लिखनी है तो उसके लिए कौन-कौन से tips हैं यहां पर फिला दो long question answers बनाये गए है questions और यहां पर एक fill in the blanks बनाया गया है उसके regarding आप यह भी prepare कर सकते हैं और जो काफी important topic जो बहुत कम और लेकिन आपको पता होना चाहिए printing a presentation कि अगर आपने presentation जो बनाई है उसको अगर आपने print out निकालना है तो उसके लिए कौन-कौन से options हैं जो आपको follow करने पढ़ेंगे print out निकालने के लिए और यहां पर एक और भी question है जो मैंने यहां पर long में बनाया short में बढ़ाया है what are the steps to printer presentation तो उसके लिए जो भी आप आप word में method यूज़ करते हैं excel में यूज़ करते हैं तो सेम ऐसा ही presentation में यूज़ करेंगे लेकिन यहां पर एक छोटा सा difference आता है अगर आप note space को print करना चाहें एक slide को या चार slide को एक page में print करना चाहें वो आप सारी selection कर सकते हैं according to you जो भी उसमें particular printing का options है so friends ये सारे questions करके देखिए इसका फिलार ये जो मैंने जो soft copy आपको show कर रहा हूँ इसका जो link है मैं आपको वीडियो के description में दे दूँगा वहाँ से आप इसको download करके इसका print out निकालके इसको solve कर सकते हैं for finals के लिए लेकिन फिर भी अगर आपको इसका कोई भी caution में कोई doubt है fill in the blanks में कोई doubt है कोई solution नहीं मिल रहा तो उसके regarding आप इसको comment box में comment कर सकते हैं और उसका जो answer है वो मैं आपको बता दूँगा so friends ये सारी process करके देखिए few face any problem comment box में comment कीजिए और साथ के साथ अपने friends के साथ या अपने जो भी आपके short channel networking sites हैं और जो आपके friends उनके साथ share करें so that वो भी in particular question answers का use करके finals के लिए prepare कर सकें so thank you friends for watching this video